Hello friends, welcome to Magnet Brains. This is Pankaj Rathore और मैं आप लोगों का maths olympiad का फैकल्टी हूं। मैं आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि Magnet Brains में kindergarten to twelfth class, chapter wise, book wise, course wise, NTSE, Olympiad, इन सभी के जो कोर्सेस हैं वो आपको 100% फ्री यहां पर मिलते हैं और वो भी बेस्ट कंटेंट जो है आपको बेस्ट फैकल्टी द्वारा दिया जाता है। एक और इंफॉर्मेशन एड ऑन मैं करना चाहता हूं, यहां पर कभी भी आपको ऐसा नहीं बोला जाएगा कि आप दो या तीन वीडियोस देखिए और उसके बाद आपको पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा यहां पर बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि यहां पर जो है पूरा कोर्स 100% फ्री अवेलेबल है। चलिए आज जो हम टॉपिक देखना देखने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है logical deductions by syllogism method. हम लोगों ने लास्ट वीडियो में जो है logical deductions by Venn diagram method देखा था और साथ ही साथ हमने उसके एमसीक्यूज का भी जो है एक वीडियो पूरा का पूरा मैंने बनाया था और आप लोग ने उसको बहुत ही अच्छे से समझा भी होगा। तो logical deduction by Venn diagram method में हमने क्या किया था कि हमने वहां पर बेसिक डायग्राम बना के जो है क्वेश्चन को सॉल्व किया था। दो स्टेटमेंट हो, तीन स्टेटमेंट हो, चार स्टेटमेंट्स हो, इन स्टेटमेंट को हमने यूज करके जो है कंक्लूजन फाइंड आउट किया था कि कंक्लूजन फॉलो करेगा या कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा। बट ये जो मेथड है, इस मेथड को हम शॉर्ट ट्रिक भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये जो मेथड है syllogism method, इससे हम जो है बिना डायग्राम ड्रॉ करे कंक्लूजन बता सकते हैं कि कंक्लूजन क्या होगा। तो देखिए इससे अच्छी तो बात ही नहीं होगी। लेकिन प्रॉब्लम क्या है यहां पर, यहां पर एक हमारे पास थोड़ा सा लिमिटेशन है। क्या लिमिटेशन है कि अगर दो स्टेटमेंट हमारे पास अवेलेबल हो तो दो स्टेटमेंट को यूज करके और ये मेथड जो है इन दो स्टेटमेंट पर लगा के हम कंक्लूजन जरूर फाइंड आउट कर सकते हैं। बट अगर दो से ज्यादा अगर आपके पास स्टेटमेंट है, दो या तीन या दो के बाद तीन या चार स्टेटमेंट्स हैं, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है। सॉल्व कर सकते हैं बट मैं बोलूंगा फिर ट्राई क्या करिए, आप वेन डायग्राम मेथड ही लगाइए। लेकिन 80 टू 90% क्वेश्चंस जो हैं जो एग्जाम में आते हैं वो दो स्टेटमेंट वाले ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। और जब दो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे तो आप क्या करेंगे, ये जो मैं आज आपको शॉर्ट ट्रिक बताने वाला हूं, जो syllogism method है, हम इसी मेथड को लगाएंगे और इसी मेथड को यूज करके जो है हम इस पूरे के पूरे जो वेन डायग्राम, ये जो लॉजिकल डिडक्शन वाला जो हमारा चैप्टर है, इसके क्वेश्चंस हम आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा logical deductions by syllogism method. और इसमें सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये syllogism method जो है जहां हमें लगाना है वहां पर जो दो स्टेटमेंट्स होगी, हम क्या-क्या टर्म्स यूज करने वाले हैं, वो सारी चीजें हम समझ लेते हैं। सबसे पहले तो यहां पर ध्यान से देखिए, Here we will look at arriving at the deduction by using some simple rules. जैसा कि मैंने आपको बोला कि इसको आप एक शॉर्ट ट्रिक भी एज्यूम कर सकते हैं और मैंने यहाँ पर कुछ बेसिक से रूल्स होंगे, आप उन रूल्स को अगर फॉलो करेंगे तो आप बिना डायग्राम ड्रॉ करे भी कंक्लूजन फाइंड आउट कर सकते हैं। सो इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा यहाँ पर जो रूल्स गिवन होंगे। और अगेन देखिए वहां पर वर्ड लगा हुआ है सिंपल रूल्स, ठीक है। सो सिंपल रूल्स रहेंगे, बहुत कोई टफ रूल नहीं रहने वाले हैं। First, let us look at the some basic terms used in the rules and understand what they mean. So, अगर हम जब रूल को समझ, समझने वाले हैं तो वहां पर क्या-क्या टर्म्स हम यूज करने वाले हैं, हम उसको सबसे पहले समझ लेते हैं। तो सबसे पहले ध्यान से देखिए, the two statements given in the questions are called premises. ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जो हमारी स्टेटमेंट होती है हम उसको प्रीमाइसेस बोलते हैं। और साथ ही साथ ये जो हमारे पास प्रीमाइसेस जो गिवन होती है, इन प्रीमाइसेस में जो है आपके पास सब्जेक्ट्स और प्रेडिकेट्स गिवन होते हैं। और ये जो हमारे पास पहला वाला जो वर्ड गिवन होता है हम इसको क्या बोलते हैं, क्वांटिफायर। सो प्रीमाइसेस कैसे बनता है? प्रीमाइसेस एक स्टेटमेंट है जिसमें आपके पास क्वांटिफायर होता है और साथ ही साथ सब्जेक्ट और प्रेडिकेट भी होते हैं। इन स्टेटमेंट या इन प्रीमाइसेस को हमें यूज करके क्या फाइंड आउट करना होता है कि कंक्लूजन जो है वो फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, या इवन हम ये भी बता सकते हैं कि एग्जैक्टली कंक्लूजन क्या आने वाला है दो टर्म्स के बीच में, या कौन से सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के बीच में क्या रिलेशन आने वाला है अगर हमको दो सेंटेंसेस या प्रीमाइसेस गिवन होंगे तो। The two statements are called premises and conclusion की अगर हम बात करें, देखिए ध्यान से देखिएगा कि ये मेरे पास प्रीमाइसेस हैं, इनको मैंने प्रीमाइसेस बोल दिया और कंक्लूजन में आपको अगेन वहां पर जो है ऐसी ही स्टेटमेंट आपको गिवन होती है और आपको कंक्लूड करना पड़ता है कि ये फॉलो करेगा या फॉलो नहीं करेगा। सो इंपॉर्टेंट हमने यहां पर क्या देखा, हमने समझा कि जो स्टेटमेंट होती है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रीमाइसेस बोलेंगे। सो, जो प्रीमाइसेस है हम इसको डिवाइड करते हैं यूनिवर्सल स्टेटमेंट में और पर्टिकुलर स्टेटमेंट में। इसको हमने वेन डायग्राम में भी समझा था। यूनिवर्सल स्टेटमेंट को हम यू से डिनोट करते हैं, पर्टिकुलर स्टेटमेंट को हम पी से डिनोट करते हैं। जो यूनिवर्सल स्टेटमेंट्स हुआ करती थी वो आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन देती थी, वो कंप्लीट इंक्लूड करने की बात करता था। फॉर एन एग्जांपल जो आपकी यूनिवर्सल क्वांटिफायर्स होते थे वो क्या होता था, वो आपका होता था ऑल और नो, ये आपका यूनिवर्सल क्वांटिफायर्स होते थे। और पर्टिकुलर क्वांटिफायर की अगर मैं बात करता हूं तो पर्टिकुलर जो था वो आपका था सम एंड सम नॉट। जब भी हम इन क्वांटिफायर्स को यूज करेंगे और एक प्रीमाइसेस बनाएंगे तो वो जो प्रीमाइसेस या जो स्टेटमेंट्स होगी हम उसको क्या बोलेंगे कि वो यूनिवर्सल स्टेटमेंट है या वो पर्टिकुलर स्टेटमेंट है। सो यूनिवर्सल कब बोलेंगे, जब हम ऑल या नो क्वांटिफायर यूज करेंगे, और पर्टिकुलर कब बोलेंगे, जब हम सम या सम नॉट जो है क्वांटिफायर को यूज करेंगे।
ध्यान से देखिए फिर क्या बोला गया है कि प्रीमाइसेस को हम जो है अगेन डिवाइड कर सकते हैं, और डिवाइड किस चीज पे कर रहे हैं, हम डिवाइड कर रहे हैं उसको अफर्मेटिव एंड नेगेटिव से। मतलब जो हमारे प्रीमाइसेस या जो हमारे स्टेटमेंट्स होते हैं वो पॉजिटिव भी हो सकती हैं, वो नेगेटिव भी हो सकती हैं। सो, वो पॉजिटिव भी हो सकती हैं, वो नेगेटिव भी हो सकती हैं। जैसे कि पॉजिटिव की अगर मैं बात करता हूं तो आपका ऑल क्वांटिफायर और जो आपका सम क्वांटिफायर है ये दोनों पॉजिटिव होते हैं क्योंकि दोनों ही इंक्लूड करने की बात करते हैं। और नेगेटिव में जो नो होता है और जो सम नॉट होता है ये आपको एक्सक्लूड करने की इंफॉर्मेशन देते हैं, इसलिए हम इनको नेगेटिव स्टेटमेंट्स या प्रीमाइसेस भी बोलते हैं। सो, यहां से हमें क्या समझ में आया कि यूनिवर्सल और पर्टिकुलर क्या होते हैं और साथ ही साथ पॉजिटिव और नेगेटिव आपके क्या होते हैं। सो, अगर मैं इन दोनों को कंबाइन कर लूं तो ध्यान से देखिए कि यूनिवर्सल जो है वो ऑल और नो है। सो दैट मीन्स अगर मैं यहां पर बात करता हूं कि ये जो आपका ऑल है ये यूनिवर्सल है और साथ ही साथ ये पॉजिटिव भी है, तो मैं ऑल को क्या बोलता हूं, ऑल क्वांटिफायर को यू पॉजिटिव। नो जो है वो यूनिवर्सल है लेकिन साथ ही साथ वो क्या है, वो आपका नेगेटिव है, तो मैं उसको क्या बोलता हूं कि वो है आपका यू नेगेटिव. वही सम और सम नॉट की अगर हम बात करें तो सम आपका पर्टिकुलर होता है दैट इज पी, और सम जो है वो पॉजिटिव होता है, तो ये हो जाता है सम जो है वो आपका पॉजिटिव क्वांटिफायर होता है दैट इज पी प्लस हो जाएगा, और सम नॉट जो होता है वो कैसा हो जाता है, वो होता है पी माइनस। सो हमें यहां से समझ में आ गया कि हमारे जो चार क्वांटिफायर्स होते हैं और वो जो स्टेटमेंट बनाते हैं वो स्टेटमेंट कैसी हो सकती है, वो पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, वो यूनिवर्सल भी हो सकती है, वो पर्टिकुलर भी हो सकती है। दैट मीन्स हम उसको यू पॉजिटिव, यू नेगेटिव या पी पॉजिटिव या पी नेगेटिव भी नाम दे सकते हैं अगर और हम क्लियर बोलना चाहें तो। सो, यहां से डिवीजन हमें समझ में आ गया कि कौन से क्वांटिफायर से हम यू पॉजिटिव या यू नेगेटिव या पी पॉजिटिव या पी नेगेटिव स्टेटमेंट को बोलेंगे। नेक्स्ट ध्यान से देखिए कि यहां पर मैंने एक टेबल बना दी है जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया है कि जो आपका ऑल क्वांटिफायर होता है वो कहलाता है यू पॉजिटिव, नो क्वांटिफायर कहलाता है यू नेगेटिव, क्योंकि ये दोनों ही क्या होते हैं, ये दोनों ही आपके होते हैं यूनिवर्सल। ठीक है, दोनों ही यूनिवर्सल स्टेटमेंट बनाते हैं और क्वांटिफायर हम यूज करते हैं ऑल और नो। और थोड़ा सा क्लियर हो जाए तो U positive and U negative हम इनको बोलते हैं। वहीं पर्टिकुलर की बात करता हूं तो जो ये सम क्वांटिफायर होता है हम इसको बोलते हैं पी पॉजिटिव और सम नॉट को बोलते हैं हम लोग पी नेगेटिव। ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ है, the combination of the two different categories. हमने दोनों कैटेगरीज को कंबाइन कर लिया। एक आपने क्या बोला था कि यू होता है या पी होता है या साथ ही साथ नेगेटिव और पॉजिटिव होता है। जब हमने इनका कॉम्बिनेशन बनाया तो कॉम्बिनेशन कुछ इस तरीके से बना। सारे क्वांटिफायर को हमने बता दिया कि वो क्वांटिफायर को हम U positive, U negative, P positive और पी नेगेटिव किस किस को बोलेंगे। और साथ ही साथ जब इन क्वांटिफायर को हम यूज करेंगे स्टेटमेंट बनाने में तो वो पूरी की पूरी स्टेटमेंट ही क्या कहलाएगी, या तो यूनिवर्सल पॉजिटिव या यूनिवर्सल नेगेटिव या पर्टिकुलर पॉजिटिव या पर्टिकुलर नेगेटिव।
So this table is also very important, you can like आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और चाहें तो आप इसको लिख लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये जो शॉर्ट ट्रिक या जो मैं रूल्स की बात करने वाला हूं वहां पे जो पूरा का पूरा काम है वो इसी चीज का हमें वहां पर यूज करना है। ध्यान से देखिए, the subject और the predicate can be either distributed और नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड। ध्यान से देखिए, जब भी मैं कोई स्टेटमेंट या प्रीमाइसेस लिखता हूं, अगर मैंने बोला कि ऑल ए आर बी, तो ये आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका सब्जेक्ट और ये आपका हो गया प्रेडिकेट। तो ये जो आपका सब्जेक्ट और ये जो प्रेडिकेट है, ध्यान से देखिए कि आप इनको जो है, मैं इसको बोल देता हूं this is my subject, this is my predicate, इनको जो है या तो मैं बोलूंगा डिस्ट्रीब्यूटेड है या तो मैं बोलूंगा नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब ये डिस्ट्रीब्यूटेड क्या होता है और नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड क्या होता है, हम इसमें बहुत डीप में नहीं जाएंगे। अब बस इतना याद रखिए कि जब भी कोई सब्जेक्ट डिस्ट्रीब्यूटेड होगा तो मैं उसको दूंगा, मैं उसको मार्क कर दूंगा एज अ टिक कि वो टिक है, और नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड को मैं मार्क कर दूंगा क्रॉस। ये एक तरह से क्वांटिफायर जो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के बीच में रिलेशन देता है, उस रिलेशन के अकॉर्डिंगली हम लोग या तो पहले वाले को हम लोग डिस्ट्रीब्यूटेड बोल देते हैं, या बाद वाले को डिस्ट्रीब्यूटेड बोल देते हैं, या दोनों को डिस्ट्रीब्यूटेड बोल देते हैं, या दोनों को ही नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड बोल देते हैं। डिपेंड करता है क्वांटिफायर पे। तो कॉम्बिनेशन क्या बनेगा कि भाई अगर हम बात करते हैं ऑल क्वांटिफायर की तो सब्जेक्ट क्या रहेगा, प्रेडिकेट क्या रहेगा, मैं अभी आपको आगे वाले टेबल में बताऊंगा। सेम चीज नो में जो है सब्जेक्ट डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा या नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड, या प्रेडिकेट डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा या नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड, वो हम टेबल में समझेंगे और उसको बिल्कुल दिमाग में बैठा लेंगे और उसको याद कर लेंगे। सिंपल रूल है। सिंपल रूल में अभी तक हम लोगों ने क्या समझा, हमने ये समझा कि हमारे जो क्वांटिफायर हैं, जो प्रीमाइसेस या स्टेटमेंट बनाते हैं, उसमें आपके चार टाइप के स्टेटमेंट या चार टाइप के क्वांटिफायर्स होते हैं, आपका U positive, U negative, P positive और पी नेगेटिव। नेक्स्ट चीज हम लोगों ने यहां पर क्या समझी कि भाई वो जो आपके क्वांटिफायर या जो स्टेटमेंट या प्रीमाइसेस होंगे उसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट होता है। ये सब्जेक्ट और प्रेडिकेट जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड या नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकते हैं। फिर मैंने आपको क्या बताया कि ये जो डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड मतलब मुझे उसकी जगह टिक मार्क करना है क्योंकि मैं बार-बार पूरा डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं लिखूंगा, और नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड की जगह मुझे क्रॉस मार्क करना है। बस हमें इतना ध्यान रखना है अभी तक, ठीक है। नेक्स्ट ध्यान से देखिए, The subject and the predicate are either distributed or not distributed depending on what kind of statement it is. Table 2 shows the distribution pattern of the subject and the predicate. भाई जो हमारी टेबल है नेक्स्ट, जिसमें हम देखने वाले हैं कि एग्जैक्टली जो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट है उनमें से कौन डिस्ट्रीब्यूटेड और कौन नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा, वो हमें टेबल से समझ में आएगा।
सो, ध्यान से देखिए, ये हमारे पास टेबल है जिसमें मैंने बोला सबसे पहले यूनिवर्सल अफर्मेटिव मतलब आपका हो गया ये यू पॉजिटिव, यूनिवर्सल नेगेटिव मतलब यू नेगेटिव, पर्टिकुलर अफर्मेटिव मतलब पी पॉजिटिव और पर्टिकुलर नेगेटिव मतलब पी नेगेटिव की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर। और ध्यान से देखिए कि जब मैं यूनिवर्सल पॉजिटिव स्टेटमेंट की बात करता हूं तो सब्जेक्ट के ऊपर टिक आता है, प्रेडिकेट के ऊपर क्रॉस आता है। इसका मतलब वहां पर सब्जेक्ट जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है और प्रेडिकेट जो है वो वहां पर क्या रहता है, नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है। ध्यान से देखिए यहां पर मैं क्या बोल सकता हूं कि अगर मेरे पास स्टेटमेंट या प्रमाइसिस है ऑल ए आर बी, तो ये मेरा सब्जेक्ट है, ये मेरा प्रेडिकेट है, तो हम हमेशा सब्जेक्ट के ऊपर टिक और प्रेडिकेट के ऊपर क्रॉस लगा देंगे। तो हमें याद रखना है कि ऑल वाली हमारी जो स्टेटमेंट है उसमें हमें क्या मार्क करना है, टिक क्रॉस, ऐसे याद रखेंगे, टिक और फिर क्रॉस, टिक और फिर क्रॉस, सब्जेक्ट पर टिक और प्रेडिकेट पर क्रॉस, हमें बस इतना याद यहां पर रखना है। आपको पता है कि जो यूनिवर्सल पॉजिटिव होता है, यूनिवर्सल जो पॉजिटिव होता है उसका जो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होता है, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर क्या होता है, यूनिवर्सल का उल्टा पी प्लस का उल्टा माइनस, ये होता है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, जिसमें हम आइदर और में भी इसको यूज करा करते थे। सो यूनिवर्सल पॉजिटिव का अगर उल्टा या कॉम्प्लीमेंट्री पेयर जो है वो पी नेगेटिव होता है, सो पी नेगेटिव है आपका पर्टिकुलर नेगेटिव मतलब सम नॉट. और ध्यान से देखिए अगर मैं यहां पर बोलता हूं कि some A are not B statement अगर लिखी हुई है तो सब्जेक्ट आपका ध्यान से देखिए क्या चला जाएगा, नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड, और आपका जो प्रेडिकेट है वो चला जाएगा डिस्ट्रीब्यूटेड। और आप देख सकते हैं कि यू पॉजिटिव और पी नेगेटिव दोनों एक दूसरे के देखिए ऑपोजिट हैं, क्योंकि ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बनाते हैं तो याद रखने के लिए आप इसको याद रख सकते हैं कि यू पॉजिटिव में टिक क्रॉस होता है और इस पे क्रॉस टिक होता है, टिक का कन्वर्ट होके क्रॉस बन गया, क्रॉस का कन्वर्ट होके टिक बन गया। बस इतना याद रखना है हमें, बस दिमाग में बैठाना है कि जब भी हमें कहीं पे स्टेटमेंट दिखती है ऑल वाली या सम नॉट वाली, तो ऑल वाले में तुरंत हम लोग क्या करेंगे, सब्जेक्ट पे लगाएंगे टिक और अगले वाले पे लगा देंगे क्रॉस। और सम नॉट में क्या करेंगे, पहले वाले पे लगा देंगे क्रॉस और बाद वाले में लगा देंगे टिक। बस इतना सा हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है universal negative, that is U negative. और यू नेगेटिव देखिए कितना आसान है कि दोनों पे क्या लगा हुआ है, दोनों पे टिक लगा हुआ है। और आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो कि नो वाला क्वांटिफायर जो है उसमें जब आपका वेन डायग्राम बनता है तो जो दोनों आपके सेट है ए और बी वो अलग अलग दूर दूर बनते हैं, उसके अलावा कोई भी डायग्राम नहीं बनता। मतलब बहुत क्लियर है कि दोनों जो है बिल्कुल फिक्स हैं कि दूर दूर बनने वाले हैं। तो दैट मीन्स यहाँ पर दोनों जो आपके डायग्राम से या सेट है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है और आपको क्लियर इंफॉर्मेशन देते हैं। दैट मीन्स दोनों पर आपको क्या मिल जाता है, दोनों पर आपको टिक मिल जाता है या दोनों ही डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। अगर मैं बोलता हूं यहां पर नो ए आर बी, अगर मैं बोलता हूं नो ए आर बी तो ध्यान से देखिए नो ए आर बी में दोनों पर क्या जाने वाला है, दोनों पर टिक जाने वाला है। दोनों पर क्या जाएगा, दोनों पे टिक जाएगा। और मुझे पता है कि ये जो नो वाली स्टेटमेंट होती है वो होती है यूनिवर्सल नेगेटिव, और यूनिवर्सल नेगेटिव का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होता है पी पॉजिटिव, और जब पी पॉजिटिव अगर इसका कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होता है तो ध्यान से देखिए कि अगर यू नेगेटिव आपको दोनों ही डिस्ट्रीब्यूटेड देता है तो पी पॉजिटिव उसका उल्टा देगा, टिक का उल्टा क्रॉस और ये टिक का उल्टा क्रॉस। मतलब जो सम वाला आपका यहां पर स्टेटमेंट बनने वाला है उसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों ही आपको क्या मिलने वाले हैं, दोनों ही आपको क्रॉस मिलने वाले हैं। सो ध्यान से देखिए यहां पर जो आपकी स्टेटमेंट अगली बनने वाली है that is some A R B. तो इसमें हमें क्या याद रखना है कि भाई जो नो है उसका ये क्या रहता है, उसका ये इसका कॉम्प्लीमेंट्री रहता है। तो ये दोनों में अगर डिस्ट्रीब्यूटेड है तो यहाँ पर दोनों नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, सिंपली ऑपोजिट। और ऑल का जो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होता है वो सम नॉट होता है। तो आप देख सकते हैं टिक क्रॉस है तो यहाँ पर क्रॉस टिक है, उसका ऑपोजिट हो जाता है। सो, अगर मुझे कॉम्प्लीमेंट्री पेयर याद है और इनमें से अगर मुझे दो स्टेटमेंट के बारे में याद है कि नो में दोनों पे टिक आता है और ऑल में टिक क्रॉस आता है, तो अगले वाले जो स्टेटमेंट या अगले वाले क्वांटिफायर हैं उनके ऊपर कहाँ टिक और कहाँ क्रॉस आएगा मैं बहुत ही आसानी से लगा सकता हूं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और ये, ये जो है आपको बस याद रखना है कि कहां पर टिक और कहां पर क्रॉस आएगा। पूरा का पूरा जो चैप्टर है सारे क्वेश्चंस आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे। So please take the screenshot, very very important. So I think आप लोगों ने यहां पर जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और यहां पर मैं वापस से बता देता हूं कि ये जो टिक है ये डिस्ट्रीब्यूटेड बताता है, इंडिकेट करता है, और क्रॉस जो है वो बोलता है नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड। और आपको याद रखना है कि ऑल वाले में जो है ऑल में टिक क्रॉस, ऑल का उल्टा जो है सम नॉट क्रॉस टिक हो जाएगा। नो वाले में जो है आपका हो जाएगा टिक टिक, और सम में जो हो जाएगा वो हो जाएगा क्रॉस क्रॉस। इसको चार पांच बार दस बार अपने मन में बार बार बोलिए, और या अपने मन से कुछ आप स्टेटमेंट यहां पर लिख लीजिए और उन स्टेटमेंट पर जो है आप प्रैक्टिस करिए टिक क्रॉस मार्क करने की, किस में टिक किस में क्रॉस, या किस में दोनों में टिक या दोनों में क्रॉस आएगा। ये आप लोगों को थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब जाके आपको ये जो है सारी चीजें बहुत ही आसानी से याद हो पाएंगे। नहीं तो क्या होगा कि भाई क्वेश्चन जब हम सॉल्व करने बैठेंगे, अगर आपने ये क्रॉस टिक को गलत इधर उधर मार्क कर दिया तो यहां पर थोड़ा सा आपका जो आंसर या कंक्लूजन आएगा वो गलत आ सकता है। सो अगर कंक्लूजन की अगर हम बात करें, अगर आप, आप, आपको कंक्लूजन जो है बिल्कुल परफेक्टली राइट चाहिए तो आप लोगों को ये जो डिस्ट्रीब्यूटेड है नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड है ये आपको पता अच्छे से होना चाहिए। तो चलिए चलते हैं हमारे अब नेक्स्ट पार्ट पर, हमारे नेक्स्ट रूल पर। और रूल जो है वो ध्यान से देखिए, मैं यहां पर जो है कुछ रूल्स के बारे में बात करूंगा।
इन रूल्स को यूज करना है after marking tick and cross. पहले टिक और क्रॉस मार्क कर दिया, टिक और क्रॉस मार्क करने के बाद आपको ये रूल्स देखने हैं और इन रूल्स के अकॉर्डिंगली ही आप कंक्लूजन निकाल पाएंगे कि एग्जैक्टली वो दो, दो स्टेटमेंट है, वो दो स्टेटमेंट हमको क्या कंक्लूजन देने वाली है। सो, ध्यान से देखिए, सबसे पहला रूल है यहां पर कि every deduction should contain three and only three distinct term. So अगर मेरे पास दो स्टेटमेंट गिवन है तो इन दो स्टेटमेंट में मुझे जो है कितने टर्म्स चाहिए, मुझे थ्री डिस्टिंक्ट थ्री डिस्टिंक्ट टर्म चाहिए। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें कि यहां पर ये जो दो स्टेटमेंट लिखी हुई है, यहां पर ए और बी और सी और डी, यहां पर फोर डिस्टिंक्ट टर्म्स दिए हुए हैं। मतलब इस थ्री की जगह हमें कितने टर्म्स दिए हुए हैं, यहां पर फोर टर्म्स दिए हुए हैं। दैट मीन्स अगर दो स्टेटमेंट में आपके पास फोर टर्म्स हैं तो मैं क्या बोलूंगा कि मैं कंक्लूजन नहीं निकाल सकता हूं, मैं कंक्लूजन नहीं निकाल पाऊंगा, क्योंकि स्टेटमेंट वन का रिलेशन स्टेटमेंट टू से आप कैसे बैठाएंगे जब तक कोई यहां पर कॉमन टर्म ना हो, और जब तक कोई कॉमन टर्म नहीं होगा तो हम कंक्लूजन नहीं फाइंड आउट कर सकते। सो कंक्लूजन फाइंड आउट करने के लिए मुझे यहां पर कॉमन टर्म की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। दैट मीन्स मुझे यहां पर थ्री डिस्टिंक्ट टर्म्स चाहिए, फोर नहीं चाहिए। तो अगर आप ये अगला वाला सेट देखेंगे तो यहां पर आप ध्यान से देखिए, आपके पास A B B C, so आपके पास ये जो है बीच वाला, ये यहाँ पर कॉमन टर्म है, और ये जो कॉमन टर्म है इस कॉमन टर्म को हम एक नाम देंगे और इसको नाम जो मिलेगा वो है मिडिल टर्म। ठीक है, मिडिल टर्म मतलब जो बीच में आके कि, किन्हीं दो लोगों के बीच में मीटिंग कराता है ना, जो दो लोगों के बीच में, तो हम उसको बोलते हैं मिडिल मैन। तो वो जो मिडिल मैन है वो कॉमन होता है दोनों के लिए, और दोनों के लिए जब कॉमन होगा तो यहां पर ध्यान से देखिए, ए का रिलेशन बी से था, बी का रिलेशन सी से था, बट बी ने ए और सी को साथ में लाके मिलवा दिया। सो हमने बी को क्या बोल दिया, मिडिल मैन बोल दिया, कॉमन टर्म हो गया दोनों स्टेटमेंट या प्रमाइसिस का। और यहां पर जो है अब हम क्या करेंगे, मुझे जो कंक्लूजन फाइंड आउट करना होगा वो कंक्लूजन ए और सी के बीच में ही करना होगा। ठीक है, मुझे कंक्लूजन किस किस के बीच में निकालना होगा, ए और सी के बीच में ही निकालना होगा। चलिए मैं यहीं पर प्रैक्टिस कर लेता हूं। ध्यान से देखिए कि जैसे ही मुझे यहां पर स्टेटमेंट दिखती है तो मैं कैसे टिक क्रॉस मार्क करूंगा। तो ऑल में आपका होता है टिक क्रॉस और सम में होता है आपका क्रॉस एंड क्रॉस। तो इस तरीके से जहां पर भी आपको स्टेटमेंट दिख जाए, सबसे पहला काम है आप टिक क्रॉस या क्रॉस क्रॉस मार्क करिए। ठीक है, मतलब क्रॉस क्रॉस भी हो सकता है, क्रॉस टिक भी हो सकता है, टिक क्रॉस हो सकता है, टिक और टिक भी हो सकता है। दैट मीन्स वो डिपेंड करेगा क्वांटिफायर पे। हमें बस स्टेटमेंट को देख के तुरंत मार्क करना है।
सो ये हमारा हो गया रूल नंबर वन। आपको क्या याद रखना है कि थ्री डिस्टिंक्ट टर्म चाहिए और ये थ्री डिस्टिंक्ट टर्म आप ध्यान से देख सकते हैं कुछ इस तरीके से होगा। दैट मीन्स एक मिडिल टर्म होना चाहिए, मिडिल टर्म नहीं होगा तो आप कंक्लूजन फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। ये चीज देखिए मैंने एक ऊपर वाले एग्जाम्पल से बता दी है। You can take the screenshot of rule one. फिर हम चलते हैं रूल नंबर टू पे। चलिए तो अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट रूल पर, और वो जो नेक्स्ट रूल है वो है हमारा कि if both the premises are particular no conclusion can be drawn. ये वाले रूल को मैं आपको वेन डायग्राम मेथड जो मैंने आपको बताया था वहां पर भी इसको बता चुका हूं, लेकिन फिर से सुन, सुन लीजिए इसको। और ये क्या है कि अगर दोनों, इफ बोथ द प्रीमाइसेस, मतलब ध्यान से देखिए कि ये दोनों जो सेंटेंसेस है और उसमें अगर क्वांटिफायर क्या है आपको सम या सम नॉट देखने को मिलता है, मतलब कॉम्बिनेशन क्या क्या हो सकता है, दोनों ही आपके सम हो या दोनों ही आपके सम नॉट हो, या एक सम और एक सम नॉट हो, या पहला वाला सम नॉट और दूसरा वाला आपका सम हो। अगर ये कॉम्बिनेशंस आपको देखने को मिलते हैं तो मैं बोलूंगा कि इन दो सेंटेंसेस या प्रीमाइसेस से आपको कोई भी कंक्लूजन नहीं मिलेगा, नो कंक्लूजन। तो सीधा अगर नो कंक्लूजन आप यहां पर मार्क कर देंगे अगर आपको कुछ इस टाइप से कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, मतलब दोनों प्रीमाइसेस में अगर आपको सम वर्ड देखने को मिल जाए या सम क्वांटिफायर देखने को मिल जाए या सम नॉट क्वांटिफायर देखने को मिल जाए तो आप क्या मार्क कर देंगे, नो कंक्लूजन। सो पहला रूल क्या था, पहला रूल ये था कि अगर थ्री डिस्टिंक्ट टर्म ना हो तो नो कंक्लूजन, मतलब अगर फोर टर्म्स होंगे तो आप क्या मार्क कर दोगे, नो कंक्लूजन। अगर दोनों सम या दोनों सम नॉट होंगे तो भी आप क्या मार्क कर दोगे, तो भी आप मार्क कर दोगे नो कंक्लूजन। तो अभी तक हमने दो रूल देखे और दोनों रूल में ये देखा कि नो कंक्लूजन कब होगा, और पहले रूल में हमने एक चीज ये देखी थी कि कंक्लूजन लाने के लिए हमें कम से कम, मतलब फिक्स की बात करूंगा कि डिस्टिंक्ट थ्री हमें क्या चाहिए, वहां पर हमें टर्म चाहिए जिसमें से एक टर्म जो है वो क्या कहलाता है, वो मिडिल टर्म या कॉमन टर्म आपका कहलाता है। सो ये आपका हो गया second conclusion, you can take the screenshot. और इसके बाद हम देखेंगे हमारा थर्ड वाला रूल, क्योंकि आपको ये रूल्स बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए, क्योंकि ये रूल्स ही हैं जिनकी मदद से, जिनकी हेल्प से हम जो है कंक्लूजन फाइंड आउट करेंगे। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट वाले रूल पर, और नेक्स्ट रूल जो है वो ध्यान से देखिए, वो क्या बोलता है कि अगर दोनों प्रमाइसेस, अगर दोनों प्रमाइसेस कैसे हैं, दोनों ही नेगेटिव हैं, तो भी हम क्या बोलेंगे, नो कंक्लूजन। आप यहां देख सकते हैं कि ये आपका कैसा है, यूनिवर्सल नेगेटिव, ये कैसा है, पी नेगेटिव। तो हमने यहां पर क्या देखा कि ये दोनों ही आपके स्टेटमेंट या प्रीमाइसेस जो है वो क्या है, वो है नेगेटिव। सो कॉम्बिनेशंस क्या-क्या बन सकते हैं, कॉम्बिनेशन बन सकता है कि दोनों यू नेगेटिव हो, एक पी नेगेटिव हो, दूसरा यू नेगेटिव हो, पहला यू नेगेटिव हो, दूसरा पी नेगेटिव हो, या दोनों ही पी नेगेटिव हो, तो मैं क्या बोलूंगा, नो कंक्लूजन। वैसे तो अगर दोनों ही पी पहुंच जाएगा पर्टिकुलर, दोनों अगर पर्टिकुलर होंगे तो, तो मैं डायरेक्टली सेकंड रूल को यूज करके क्या बोल सकता हूं, नो कंक्लूजन। बट क्योंकि कॉम्बिनेशन तो बन सकते हैं ना, तो कॉम्बिनेशन के हिसाब से मैंने आपको यहां पर बता दिया कि इस टाइप से पैटर्न आ सकते हैं। दोनों नो और नो हो जाए, सम नॉट और नो हो जाए, या नो और सम नॉट हो जाए, या दोनों ही सम नॉट हो जाए, आप क्या मार्क करेंगे, नो कंक्लूजन। मतलब दोनों अगर पर्टिकुलर हैं या दोनों अगर आपके नेगेटिव स्टेटमेंट्स हैं तो आप तुरंत मार्क कर दीजिए नो कंक्लूजन सीधे सीधे। और ये वाला रूल भी मैंने आपको logical deduction by Venn diagram method में बताया था। कोई भी, जो भी बंदा इसको देख रहा है, इस वीडियो को देख रहा है, तो मैं आपको यही बोलूंगा कि इससे पहले एक बार logical deduction by Venn diagram method जरूर देखें। वहां से आपका एक बेसिक बनेगा, आपकी एक अंडरस्टैंडिंग होगी लॉजिकल डिडक्शंस को लेके, क्या डायग्राम्स बनते हैं एग्जैक्टली, हम ये जो रूल वूल बता रहे हैं ये एक दूसरे से कैसे रिलेटेड होगा, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स होते क्या हैं, ये सारी चीजें आपको जो है logical deductions by Venn diagram method वाले वीडियो में देखने को मिलेगी। तो ये हो गया हमारा रूल थ्री। और रूल थ्री हमें क्या बोलता है कि अगर ये सारे कॉम्बिनेशंस बनते हैं तो मैं डायरेक्टली क्या मार्क कर दूंगा, मैं मार्क कर दूंगा नो कंक्लूजन। इस पॉइंट को हमें ध्यान रखना है, no conclusion. Take the screenshot. फिर हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट रूल पर, दैट इज रूल नंबर फोर। तो चलिए चलते हैं हमारे रूल नंबर फोर पर। और रूल नंबर फोर है, ध्यान से देखिएगा, रूल नंबर फोर मिडिल टर्म के बारे में बात करता है। और मिडिल टर्म के बारे में क्या बोलता है, ध्यान से देखिए कि जो मिडिल टर्म होगा, मिडिल टर्म मतलब ये जो आपका कॉमन टर्म होगा, यहां पर ये जो आपका कॉमन टर्म होगा, ये कॉमन टर्म जो है ये डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए एटलीस्ट वन, मतलब एटलीस्ट वंस जो है वो क्या होना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए, मतलब कम से कम एक बार उस पर टिक आना चाहिए। मतलब दोनों पर आ जाए तो भी चलेगा, एक पर टिक आ जाए तो भी चलेगा, लेकिन अगर दोनों पर क्रॉस आ गया, जो कॉमन टर्म दोनों स्टेटमेंट पर गिवन है, अगर उसके ऊपर दोनों में क्रॉस आ गया तो मैं तुरंत क्या मार्क कर दूंगा, नो कंक्लूजन। तो ध्यान से देखिए, अगर मैं इस फर्स्ट वाले को देखूं तो फर्स्ट वाले में मैं यहां पर ऑल मतलब टिक एंड क्रॉस, सम में क्या होता है क्रॉस एंड क्रॉस। अगर आप ये मिडिल टर्म को देखेंगे तो यहां पर बी के ऊपर आपका क्रॉस है और यहां पर भी बी के ऊपर क्रॉस है। दोनों में अगर आप देखें, दोनों ही स्टेटमेंट या प्रीमाइसेस में आपको बी जो है, जो कि मिडिल टर्म है आपका, वो डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं दिख रहा है। और जब डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है तो मैं यहां पर क्या मार्क कर दूंगा, मैं मार्क कर दूंगा नो कंक्लूजन। अभी तक हम ये रूल्स देख रहे हैं कि कंक्लूजन कब कब नहीं आएगा। नेक्स्ट ध्यान से देखिए, टिक क्रॉस, और ये हो गया आपका क्रॉस एंड क्रॉस। और अगर आप यहाँ पर देखें तो आपका मिडिल टर्म यहाँ पर बी के ऊपर आपका टिक आया हुआ है और यहाँ पर जो है बी के ऊपर आपका क्रॉस आया हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट में से एक स्टेटमेंट में जो मिडिल टर्म है उसके ऊपर टिक है, मतलब वो डिस्ट्रीब्यूटेड टर्म है। तो मैं कंक्लूजन फाइंड आउट कर सकता हूं। I can find what, we can find conclusion. यहां पर कंक्लूजन निकाला जा सकता है, ठीक है। और देख लीजिए कि भाई दोनों पे टिक कब आएगा, तो अगर मैं बोलता हूं कि ऑल बी आर ए और नेक्स्ट ले लेता हूं मैं no B R C. So यहां पर ये हो गया टिक एंड क्रॉस, ये हो गया आपका टिक एंड टिक। और आप ध्यान से देखिए कि यहाँ पर जो मिडिल टर्म आपके आए हैं जो कि है बी और बी, दोनों पर यहाँ पर टिक है, यहाँ पर भी टिक आ गया, यहाँ पर भी टिक आ गया। तो इस केस पर भी जो है हम क्या कर सकते हैं, we can find the conclusion, we can find the conclusion. So अगर देखिए एटलीस्ट वर्ड यूज किया था, दोनों पर टिक हो जाए तो भी चलेगा, एक पर टिक हो जाए तो भी चलेगा, क्योंकि हम बोल रहे थे एटलीस्ट वंस जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए, कम से कम एक बार डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए, दो बार भी चलेगा। लेकिन अगर एक बार भी डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं हुआ तो हम क्या बोल देंगे, सीधा सीधा मार्क करेंगे नो कंक्लूजन। सो बहुत इंपॉर्टेंट रूल है कि अगर मान लीजिए आपका पहला रूल की मिडिल टर्म भी है, ओके वेरी गुड। सेकंड हमने देखा कि दोनों पर्टिकुलर नहीं है, ओके। फिर हमने क्या देखा, दोनों आपके नेगेटिव भी नहीं है, ओके। बट अगर मिडिल टर्म जो है, जब हमने टिक क्रॉस मार्क किया और मिडिल टर्म अगर एक बार भी डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, दो बार, देखिए दो जगह गिवन होता है दो स्टेटमेंट में, अगर दोनों में से कहीं पर भी उसके ऊपर टिक नहीं आ रहा है तो हम फिर मार्क कर देंगे no conclusion. So again take the screenshot of this rule, that is rule number 4। और रूल नंबर 4 हमें मिडिल टर्म के बारे में बताता है कि मिडिल टर्म पे टिक होना चाहिए। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट वाले रूल पर, और नेक्स्ट वाला जो हमारा रूल है रूल नंबर 5, वो क्या बोलता है, ध्यान से देखिए कि अगर एक प्रमाइज जो है वो पर्टिकुलर है, अगर एक प्रमाइज पर्टिकुलर है, कॉम्बिनेशन क्या क्या बन सकते हैं, यू पॉजिटिव के साथ पी पॉजिटिव, यू नेगेटिव के साथ पी नेगेटिव, या पी पॉजिटिव ले लेता हूं क्योंकि दोनों नेगेटिव होंगे तो वैसे भी आपको क्या नहीं मिलने वाला है, आपको यहां पर कंक्लूजन नहीं मिलेगा। और अगर मैं you positive के साथ यहां पर पी नेगेटिव कॉम्बिनेशन ले सकता हूं।
सो, अगर मैंने ये तीन कॉम्बिनेशन ले लिए हैं और इन तीन कॉम्बिनेशन के हिसाब से ध्यान से देखिए कि अगर एक प्रमाइस पर्टिकुलर है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रमाइस पर्टिकुलर है, अगर दोनों प्रमाइस पर्टिकुलर हो जाएंगे तो क्या होगा, रूल नंबर टू कि भैया नो कंक्लूजन। लेकिन अगर दो से कम है, दो से कम मतलब एक अगर प्रमाइस पर्टिकुलर है तो क्या होगा, then the conclusion must be particular. मतलब इन जो भी ऐसा स्टेटमेंट आती है दो जिसमें अगर एक ऑल है दूसरा सम है, अगर ये एक ऑल है दूसरा सम है, अगर एक नो है दूसरा सम है, अगर एक ऑल है और दूसरा सम नॉट है, तो ध्यान से देखिए कि आपको जो कंक्लूजन मिलने वाली है, आपको जो कंक्लूजन मिलेगी वो कैसी मिलेगी, वो कंक्लूजन आपको पर्टिकुलर ही मिलेगी। मतलब वहां पर कंक्लूजन ऑल या नो नहीं हो सकता है, कंक्लूजन आपको या तो सम या तो सम नॉट मिलेगी। पॉजिटिव मिलनी है या नेगेटिव मिलनी है वो डिपेंड करेगा आगे वाले रूल के हिसाब से। अभी हमने यहां पर क्या समझा कि भाई अगर दो आपके पास स्टेटमेंट है और उनमें से अगर एक भी स्टेटमेंट पर्टिकुलर है तो आपको कंक्लूजन पर्टिकुलर ही मिलेगा, वहां पर ऑल या नो आपको कंक्लूजन नहीं मिलेगा। सो रूल नंबर वन क्या था? रूल नंबर वन था कि थ्री डिस्टिंक्ट आपको क्या चाहिए, थ्री डिस्टिंक्ट टर्म्स चाहिए। रूल नंबर टू में हमने क्या देखा, रूल नंबर टू में अगर कि दोनों पर्टिकुलर हुए तो नो कंक्लूजन हो जाएगा। रूल नंबर थ्री में हमने क्या देखा कि अगर दोनों नेगेटिव हुए तो भी आपको नो कंक्लूजन होगा। रूल नंबर फोर में हमने ये देखा कि अगर मान लीजिए कि तीन डिस्टिंक्ट टर्म्स भी हैं, आपके दोनों पर्टिकुलर नहीं भी हैं, दोनों नेगेटिव भी नहीं है, तो फिर हम टिक और क्रॉस मार्क करेंगे। और जब हम टिक और क्रॉस मार्क करेंगे तो मिडिल टर्म जो है अगर कम से कम एक बार डिस्ट्रीब्यूटेड है तो ही हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं। और अगर दोनों ही अनडिस्ट्रीब्यूटेड या नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब दोनों पे क्रॉस लगा हुआ है, तो हम बोलेंगे कि हम कंक्लूजन नहीं निकाल सकते। और हमने फिफ्थ रूल क्या देखा कि फिफ्थ रूल में हमने ये देखा कि अगर दो स्टेटमेंट में से एक भी स्टेटमेंट जो है वो पर्टिकुलर है, मतलब सम है या सम नॉट है, तो आपको जो कंक्लूजन मिलेगा वो आपको पर्टिकुलर ही मिलेगा, मतलब सम या सम नॉट ही मिलेगा, आपको वहां पर ऑल या नो कंक्लूजन में देखने को नहीं मिलेगा। ये पॉइंट हमें याद रखना है। मतलब अगर दो स्टेटमेंट आपको कुछ ऐसी मिलती हैं तो भी आपको जो है कंक्लूजन पी वाला मिलेगा, आपको यहां पर कंक्लूजन पी वाला मिलेगा और यहां पर भी कंक्लूजन आपको पी वाला ही मिलेगा। अगेन तुरंत मार्क करते हैं, ध्यान से देखिए, ये हो गया मेरा टिक, ये हो गया मेरा क्रॉस, ये हो गया मेरा क्रॉस, ये हो गया मेरा क्रॉस। आप देख सकते हैं मिडिल टर्म जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है कम से कम एक बार, तो कंक्लूजन हम निकाल सकते हैं। और फिर हमने क्या देखा कि एक बार जो है यहाँ पर पर्टिकुलर दिया हुआ है, दैट मीन जो कंक्लूजन आएगी वो कैसी आने वाली है, वो आपकी सम वाली आने वाली है। बट आपकी कंक्लूजन कैसे आने वाली है, सम वाली ही आने वाली है। Take the screenshot of rule number five, then हम चलते हैं रूल नंबर सिक्स पर।
सो आई थिंक आप लोगों को अभी रूल नंबर वन से लेके फाइव तक अच्छे से समझ में आ गए होंगे। सारे रूल अप्लाई करने हैं, क्योंकि अगर एक भी रूल आपको अच्छे से समझ में नहीं आया तो आप लोगों को ये जो पूरा का पूरा मेथड है ये फिर आपके कोई काम का नहीं है, क्योंकि फिर आप गलत आंसर फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक है, सो हम लोग इतने सारे रूल समझ ही इसलिए रहे हैं ताकि हम कम से कम टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व कर लें, सीधे सीधे आंसर निकाल लें बिना डायग्राम को ड्रॉ करें। और इसीलिए मैंने इसको क्या बोला है, ये हमारा एक तरह से शॉर्ट ट्रिक कहलाता है, या मैं बोलूंगा कि हम यहाँ पर कुछ रूल्स को फॉलो करके जो है क्वेश्चंस को बिना डायग्राम ड्रॉ करे जो है यहाँ पर सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट आपका है कुछ यहाँ पर रूल नंबर सिक्स, दैट इज ये क्या बोलता है आपको, रूल नंबर फाइव जैसा ही है कि अगर एक प्रमाइस आपका कैसा है, नेगेटिव है, मतलब अगर एक प्रमाइस आपका कैसा है, नेगेटिव है, दैट मींस यू नेगेटिव भी हो सकता है, पी नेगेटिव भी हो सकता है, then the conclusion must be negative. तो कंक्लूजन कैसा आएगा, कंक्लूजन आपका नेगेटिव ही आएगा। सो ध्यान से देखिए कॉम्बिनेशंस क्या-क्या बन सकते हैं। कॉम्बिनेशन जो बनेंगे वो ध्यान से देखिए कि अगर मैंने बोला एक यू नेगेटिव है और दूसरा जो है वो आपका पी पॉजिटिव है, एक आपका यू नेगेटिव है, दूसरा आपका यू पॉजिटिव है, एक आपका पी नेगेटिव है और दूसरा जो है वो आपका पी पॉजिटिव है। अब ध्यान से देखिए दोनों में एक में नेगेटिव एक में पॉजिटिव है, लेकिन क्योंकि दोनों पर्टिकुलर हो गए हैं तो ये कॉम्बिनेशन कभी भी पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि इसमें हमें कंक्लूजन मिलेगा ही नहीं। सो पी नेगेटिव के साथ मैं क्या ले लूंगा, मैं ले लूंगा यू पॉजिटिव. और यहां पर जो है ध्यान से देखिए मैंने जो भी कॉम्बिनेशन बनाए हैं दोनों में मैंने नेगेटिव क्यों नहीं लिया, क्योंकि हमारा एक रूल जो था वो क्या बोलता था कि अगर दोनों ही आपके प्रेमाइसेस या स्टेटमेंट्स नेगेटिव हैं तो नो कंक्लूजन होता है। तो यहां पर मैंने बोला नो के साथ एक कॉम्बिनेशन मैंने सम का बना लिया, यहां पर नो के साथ मैंने ऑल का कॉम्बिनेशन बना लिया, और यहां पर मैंने सम नॉट के साथ ऑल का कॉम्बिनेशन बना लिया। इन सभी केसेस में ध्यान से देखिए, इन सभी केसेस में जो मुझे कंक्लूजन मिलने वाला है, क्योंकि आपको यहाँ पर जो है नेगेटिव स्टेटमेंट देखने को मिल रही होगी, तो मुझे यहाँ पर जो कंक्लूजन मिलेगा वो कैसा मिलने वाला है, वो नेगेटिव आपको कंक्लूजन मिलने वाला है। रूल नंबर फाइव ने क्या बोला था कि अगर आपको, अगर आपको एक भी पर्टिकुलर स्टेटमेंट देखने को मिलती है तो आपको कंक्लूजन कैसा मिलेगा, पर्टिकुलर ही मिलेगा। सो रूल नंबर फाइव और सिक्स को कंबाइन करते हैं। यहां पर ध्यान से देखिए कि एक नेगेटिव है तो आपको कंक्लूजन नेगेटिव मिलने वाला है, और क्योंकि एक स्टेटमेंट यहां पर पर्टिकुलर भी है, दैट मींस आपको जो कंक्लूजन मिलने वाला है वो कैसा मिलेगा, वो आपको मिलेगा पर्टिकुलर नेगेटिव। यहां पर ध्यान से देखिए कि दोनों ही यूनिवर्सल हैं और आपको यहां पर नेगेटिव कंक्लूजन मिलेगा, तो आपको यहां पर कैसा कंक्लूजन मिलने वाला है, यू नेगेटिव कंक्लूजन मिलने वाला है।
You negative conclusion जो होता है वो ध्यान से देखिए, मैंने आप लोगों को वेन डायग्राम मेथड में बताया था कि यू नेगेटिव जो होता है, जैसे कि example no A R B, अगर मैं बोलता हूं नो ए आर बी आपको कंक्लूजन देखने को मिलता है। So no A R B जो है वो इक्विवेलेंट होता है some A are not B के and some B are not A के। मतलब if no A R B is true तो some A R B, some A are not B and some B are not A, ये भी ट्रू होता है। तो दैट मीन्स अगर दो यूनिवर्सल स्टेटमेंट है, सो यूनिवर्सल नेगेटिव तो आपको कंक्लूजन देखने को मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपको इसके अलावा सम नॉट वाले भी कंक्लूजन देखने को मिलेंगे। वो मैं आपको यहां पर अभी नहीं बता रहा हूं, हम इसको आगे समझेंगे ताकि कंफ्यूजन आपको ना हो। नेक्स्ट पेयर में अगर आप ध्यान से देखें कि एक आपको यहां पर P दिया हुआ है और एक आपका नेगेटिव है, तो नेगेटिव और आपको कैसा यहां पर मिल जाएगा कंक्लूजन, आपको P नेगेटिव कंक्लूजन देखने को मिलेगा। अगेन हम यहां पर मार्क कर लेते हैं टिक और टिक, ये हो गया टिक और क्रॉस। यहां पर ध्यान से देखिए मिडिल टर्म में दोनों में टिक है, कंक्लूजन निकल सकता है। कंक्लूजन ये ए और सी के बीच में निकलेगा और क्योंकि एक आपका यूनिवर्सल नेगेटिव है, एक आपका यूनिवर्सल पॉजिटिव है, तो आपको यहां पर जो कंक्लूजन मिलने वाला है वो कैसा मिलेगा, वो आपको नेगेटिव कंक्लूजन देखने को मिलेगा। सो यहां पर डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि आपके जो टर्म्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं या नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। जैसे यहां पर ए डिस्ट्रीब्यूटेड है, सी लेकिन डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। इन पर डिपेंड करेगा कंक्लूजन, जो कि हम आगे अभी रूल में समझेंगे कि एग्जैक्टली हमें क्या यहां पर कंक्लूजन देखने को मिलेगा। अभी हमने रूल फाइव और रूल सिक्स में क्या समझा उसको मैं वापस से रिवाइज कर देता हूं। रूल फाइव हमें यह बोलता है कि अगर दो स्टेटमेंट में से अगर एक भी पर्टिकुलर है तो आपका कंक्लूजन पर्टिकुलर ही आएगा, और दोनों में से अगर एक भी नेगेटिव है तो आपको यहां पर कंक्लूजन नेगेटिव देखने को मिलेगा। रूल नंबर सिक्स हमें ये बोलता है। तो यहां से हमें समझ में आ गया कि अगर एक भी, एक भी स्टेटमेंट नेगेटिव है तो कंक्लूजन नेगेटिव ही आएगा, और अगर एक भी स्टेटमेंट पर्टिकुलर है तो आपका कंक्लूजन पर्टिकुलर ही आएगा। ठीक है, सो दैट मीन्स अगर मुझे, अगर मुझे यहां पर पर्टिकुलर, अगर मुझे पर्टिकुलर क्या नहीं चाहिए, कंक्लूजन नहीं चाहिए, तो कॉम्बिनेशन मुझे क्या चाहिए होंगे, यू प्लस और यू प्लस वाले, या यू माइनस और यू प्लस वाले। बस ये दो ही कॉम्बिनेशन बनते हैं, क्योंकि दोनों यू माइनस नहीं हो सकते हैं, क्योंकि अगर दोनों नेगेटिव आपकी प्रीमाइसेस हो गए तो आपको कभी भी कंक्लूजन नहीं मिलेगा। सो, अगर मुझे यूनिवर्सल मतलब ऑल या नो वाला कंक्लूजन देखने को मिल रहा है, और या मुझे अगर कंक्लूजन फाइंड आउट करना भी है, तो ये कब आएगा कंक्लूजन, जब दोनों ही स्टेटमेंट आपकी कैसी होंगी, यूनिवर्सल होंगी। अगर एक भी स्टेटमेंट पर्टिकुलर हो गई तो कंक्लूजन आपका पर्टिकुलर ही आएगा। You can take the screenshot. फिर हम देखेंगे नेक्स्ट हमारा रूल नंबर सेवन।
ओके, तो आई थिंक आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट रूल पर जो कि है रूल नंबर सेवन। तो रूल नंबर सेवन क्या बोलता है? रूल नंबर सेवन ये बोलता है कि no term can be distributed in the conclusion if it is not distributed in the premises. Very very important rule, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा रूल क्या है। रूल ये बोलता है कि कोई भी टर्म जो है वो अगर, ध्यान से देखिएगा, no term can be distributed, अगर कोई नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड है आपकी स्टेटमेंट में तो आप उसको कभी भी डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं बना सकते। दैट मीन्स, ध्यान से सुनिएगा कि अगर मेरे पास स्टेटमेंट दी हुई है, फॉर एन एग्जांपल मैंने बोला ऑल ए आर बी, ठीक है, और नेक्स्ट दिया हुआ है मान लीजिए मैंने बोला कि सम ए आर सी, तो ऑल ए आर बी जो है वो यहां पर क्या आ गया, ये आ गया टिक और ये आ गया क्रॉस, और सम ए आर सी में दोनों जो है वो आ जाएंगे आपके क्रॉस एंड क्रॉस। सो यहां पर ध्यान से देखिए कि आपका मिडिल टर्म जो है, क्योंकि यहां पर जो मिडिल टर्म है, सॉरी मैं बी और ए को देख रहा था, यहां पर जो मिडिल टर्म है वो है ए, और मिडिल टर्म जो है वो यहां पर क्या है, मिडिल टर्म आपका डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो मिडिल टर्म अगर डिस्ट्रीब्यूटेड है, दोनों सम नहीं है, दोनों नेगेटिव नहीं है, और आपके पास थ्री डिस्टिंक्ट टर्म्स देखने को मिल रहे थे, तो अब जो है मैं आगे कंक्लूजन की तरफ बढ़ सकता हूं, क्योंकि पहली वाली स्टेटमेंट मेरी यू पॉजिटिव है, दूसरी वाली मेरी पी पॉजिटिव है, तो कंक्लूजन जो आने वाला है वो पी ही आएगा, और कैसा आएगा, पी पॉजिटिव ही आएगा। ध्यान से देखिए कि अगर मैं बोलता हूं कि यहां पर बी के ऊपर जो है क्रॉस लगा हुआ है, सी के ऊपर भी क्रॉस लगा हुआ है, सो जब मैं कंक्लूजन निकालूंगा तो कंक्लूजन ध्यान से देखिए मैंने क्या बोल दिया है कि कंक्लूजन जो है वो यहाँ पर पी पॉजिटिव आने वाला है, और कंक्लूजन जब पी पॉजिटिव आने वाला है तो कंक्लूजन में मुझे जो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट मिलने वाले हैं वो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट यहां से मुझे मिलने वाले हैं, that is B and C. दोनों पर क्योंकि क्रॉस लगा हुआ है, दोनों पर क्रॉस लगा हुआ है, तो ध्यान से देखिए क्रॉस और क्रॉस का मतलब होता है सम, तो मेरा जो कंक्लूजन आ जाएगा वो कैसा आ जाएगा, सम बी आर सी। फिर से सुनिएगा ध्यान से कि मेरे पास, मेरे पास यहाँ पर जो है रिमेनिंग टर्म्स जो थे मिडिल टर्म को छोड़ने के बाद वो क्या क्या था, बी और सी। मैंने बी और सी को यहाँ पर लिखा और साथ ही साथ एक बार मैंने सी को इस तरफ और एक बार बी को इस तरफ भी लिख दिया और दोनों के ऊपर क्रॉस लगा दिया। दोनों पर क्रॉस है, चाहे वो आगे हो चाहे वो पीछे हो, क्योंकि दोनों पर ही क्रॉस है। तो ध्यान से देखिए मैं क्या बोल सकता हूं कि मेरा जो कंक्लूजन आने वाला है वो सम बी आर सी या सम सी आर बी आएगा, क्योंकि सम क्वांटिफायर जो है, सम क्वांटिफायर जो है आपका, उसमें आपका सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों पर ही क्रॉस लगा होता है, मतलब दोनों ही नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। सो जब दोनों पे क्रॉस लगा हुआ है तो मैं यहां पर क्वांटिफायर क्या कर दूंगा, सम कर दूंगा। ये रूल क्या बोलता है, no term can be distributed, no term can be distributed in the conclusion if it is not distributed in the premises. तो यहां प्रीमाइसेस में ये जो बी और सी है वो दोनों क्रॉस हैं, दोनों मतलब आपके नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, और जब वो दोनों नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड हैं तो मैं यहाँ कंक्लूजन निकालते टाइम बी के ऊपर टिक या सी के ऊपर टिक नहीं लगा सकता हूं। इसका मतलब ये हुआ कि मैं नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड, नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड जो टर्म्स होंगे, नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड टर्म्स जो होंगे, मैं उन्हें जो है यहां पर कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं, कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं डिस्ट्रीब्यूटेड टर्म्स में, मैं इनको कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं डिस्ट्रीब्यूटेड टर्म्स में। मतलब अगर क्रॉस है तो मैं इसको क्रॉस को जो है टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं। ये पॉइंट हमें बिल्कुल दिमाग में बैठा लेना है। लेकिन अगर मुझे, अगर मुझे यहां पर कंक्लूजन निकालते समय जो टर्म्स गिवन है प्रीमाइसेस में, अगर किसी पे टिक मार्क्ड है, किसी पे अगर टिक लगा हुआ है, तो मैं इस टिक को जो है या सीधे सीधे एज अ टिक यूज करूंगा और मैं उसको क्रॉस में भी कन्वर्ट कर सकता हूं। मतलब हम डिस्ट्रीब्यूटेड को नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड को डिस्ट्रीब्यूटेड में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। इसका मतलब कि मैं टिक को क्रॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं, लेकिन क्रॉस टिक में कन्वर्ट नहीं होगा। ये पॉइंट हमें याद रखना है। तो इस रूल से हमें क्या-क्या चीजें समझ में आई, ध्यान से सुनिएगा कि मैं टिक को जो है क्रॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं, लेकिन मैं क्रॉस को कभी भी टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं। हमें इस रूल से ये समझ में आता है। मैं आपको अभी और एग्जांपल लेके बताऊंगा, बट उससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि ये जो रूल नंबर आपका सेवन है ये हमें क्या इंफॉर्मेशन देता है। सो रूल नंबर सेवन जो है वो आपको ये इंफॉर्मेशन देता है कि आप लोग के पास अगर कोई भी नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड टर्म गिवन है कहां पर, प्रीमाइसेस में, तो जब हम कंक्लूजन निकालेंगे तो कंक्लूजन निकालते समय आप उसको डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं बना सकते। उसका उल्टा मैंने फिर क्या बोला कि अगर कोई टर्म्स प्रीमाइसेस में जो गिवन है अगर वो डिस्ट्रीब्यूटेड है तो मैं उसको क्या कर, कर सकता हूं, मैं उसको जो है नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड में कन्वर्ट कर सकता हूं। तो मैं अभी एग्जांपल ले लेता हूं तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कैसे हम जो है कन्वर्ट कर सकते हैं और कैसे हमें कंक्लूजन फाइंड आउट करनी है। सो मैं कुछ एग्जांपल लेता हूं यहां पर, बाकी आगे और भी एग्जांपल्स हैं, बट यहां पर क्योंकि ये रूल नंबर सेवन जो है इसको हम और अच्छे से क्लियर कर लेते हैं।
तो अगर मैंने बोला कि no A R B, no A R B दिया हुआ है और मैंने फिर बोला कि all A R C, all A R C मैंने बोल दिया। ध्यान से देखिए नो ए आर बी में क्या हो जाएगा, टिक और tick, all A R C में जो है वो हो जाएगा आपका टिक एंड क्रॉस। मैंने देखा कि ये आपका मिडिल टर्म था, मिडिल टर्म में एटलीस्ट एक बार टिक लगा हुआ है, सो मैं कंक्लूजन की तरफ जा सकता हूं। ध्यान से देखिए जब मैं कंक्लूजन निकालूंगा तो मेरे पास बी और सी गिवन है। एक बार मैं बी को आगे लिख लेता हूं, एक बार मैं पीछे लिख देता हूं। बी के ऊपर टिक है, मैंने टिक को वैसे ही यूज कर लिया। सी के ऊपर क्रॉस था, मैंने उसको वैसा ही यूज कर लिया। सेकेंड टाइम मैंने सी को आगे कर दिया और बी को जो है वो मैंने पीछे कर दिया। अब ध्यान से देखिएगा कि यहां पर जो मेरे पास दो टर्म्स मेरे प्रेमाइसिस में थे जिसमें सी और बी मुझे मिला है, सी के ऊपर क्रॉस है लेकिन बी के ऊपर यहां पर टिक दिया हुआ है। सी के ऊपर जो क्रॉस है, इस क्रॉस को मैं कभी भी टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं। ये रूल हमको बताता है कि मैं क्रॉस को कभी भी टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं, लेकिन मैं टिक को जो है क्रॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं, मैं टिक को जो है क्रॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं। सो ध्यान से देखिए कि ये जो बी है, बी के ऊपर जो टिक है, मैं तीसरा यहां पर क्या बना सकता हूं कि इस टिक को मैंने कन्वर्ट कर दिया क्रॉस में, लेकिन सी के ऊपर क्रॉस वैसा ही रहेगा, और मैंने इनकी पोजीशन को चेंज कर दिया कि मैं सी को इस तरफ कर देता हूं और बी को जो है इस तरफ करके इस पर मैंने क्रॉस कर दिया। So these are possible combination जो कि बन सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर मेरे पास रेस्ट्रिक्शन था कि मैं क्रॉस को टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं, नहीं तो और पॉसिबल कॉम्बिनेशंस भी बन सकते थे। सो रेस्ट्रिक्शन को लेते हुए मैंने सिर्फ क्या किया है, टिक को जो है क्रॉस में कन्वर्ट किया है एंड मुझे दो और यहाँ पर कॉम्बिनेशन देखने को मिले। जब भी टिक और क्रॉस होता था, ध्यान से देखिए, टिक और क्रॉस मतलब क्या होता है कि all B R C, tick cross मतलब ऑल, क्रॉस टिक मतलब क्या होता था, क्रॉस टिक मतलब होता था some not, some C are not B. Cross cross मतलब क्या होता था, क्रॉस क्रॉस मतलब होता था some, some B are C, और अगेन क्रॉस क्रॉस मतलब होता था, ध्यान से देखिए, सम सी आर बी। ये कॉम्बिनेशंस के अकॉर्डिंगली मैंने यहाँ पर जो और टिक और क्रॉस के जो कॉम्बिनेशंस है उसके अकॉर्डिंगली मैंने क्वांटिफायर यहाँ पर लगा दिए। बट इनमें से कंक्लूजन होगा कौन सा, वो ध्यान से देखिए, वो प्रीमाइसिस पर डिपेंड करेगा। हमारा एक प्रीमाइसिस कैसा है, यूनिवर्सल नेगेटिव, और दूसरा कैसा है, यूनिवर्सल पॉजिटिव। तो जब मैं कंक्लूजन निकालूंगा, दोनों में से एक भी पर्टिकुलर नहीं है, तो पर्टिकुलर कंक्लूजन तो हमारा, हम डायरेक्टली नहीं बोल सकते कि पर्टिकुलर कंक्लूजन मेरा आएगा, बट दोनों में से एक नेगेटिव है प्रीमाइसिस, दैट मींस यहां पर जो मेरा कंक्लूजन आने वाला है वो आएगा नेगेटिव। कंक्लूजन कैसा आएगा, वो आएगा मेरा नेगेटिव। कंक्लूजन कभी भी पॉजिटिव नहीं आ सकता है, कंक्लूजन कभी भी पॉजिटिव नहीं आ सकता है। और जब कंक्लूजन पॉजिटिव नहीं आ सकता है तो ध्यान से देखिए कि यहां पर जो पहला मेरा कंक्लूजन मैंने ऑल बी आर सी बनाया है, दिस इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि ये होता है मेरा यूनिवर्सल पॉजिटिव, तो पॉजिटिव पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैंने इस कंक्लूजन को हटा दिया। ये आपका पर्टिकुलर नेगेटिव है तो नेगेटिव दिया हुआ है, दैट मीन्स ये कंक्लूजन बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि मुझे कंक्लूजन कैसा चाहिए, नेगेटिव।
नेक्स्ट है आपका सम बी आर सी जो कि होता है पर्टिकुलर पॉजिटिव, और अगला भी पर्टिकुलर पॉजिटिव है, तो ये दोनों क्योंकि पॉजिटिव हैं तो ये दोनों कंक्लूजन भी पॉसिबल नहीं है। और जब ये पॉसिबल नहीं है तो कौन सा पॉसिबल है, ये वाला पॉसिबल है। तो मुझे यहाँ से कंक्लूजन क्या मिलेगा, मुझे यहाँ से कंक्लूजन मिलेगा some C are not B. तो आपको समझ में आया होगा कि हम कैसे कंक्लूजन फाइंड आउट करते हैं। तो सारे रूल्स, रूल्स के अकॉर्डिंगली हमें जाना है। रूल्स के अकॉर्डिंगली मैंने क्या देखा कि जो मिडिल टर्म है उसमें कम से कम एक बार टिक है, तो ठीक है मैं कंक्लूजन की तरफ जा सकता हूं। फिर हमने रूल क्या देखा कि भाई जो बी और सी है उसके कॉम्बिनेशन की एक बार मैंने बी को आगे रखा, एक बार सी को पीछे रखा, अगली बार सी को आगे कर दिया, बी को पीछे कर दिया, जैसा उनके पास टिक और क्रॉस था वही का वही रहने दिया। फिर रूल नंबर सेवन को यूज करा मैंने कि मैं क्रॉस को टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं, लेकिन टिक को कन्वर्ट कर सकता हूं क्रॉस में। तो मैंने एक बार टिक को कन्वर्ट किया क्रॉस में, तो बी इधर हो गया, सी इधर हो गया, और अगला कॉम्बिनेशन सी और बी इधर उधर हो गए। फिर मैंने क्या देखा कि भाई एक स्टेटमेंट मेरी नेगेटिव है और दूसरी मेरी पॉजिटिव है, तो जो कंक्लूजन आने वाला है वो कैसा आएगा, कंक्लूजन मेरा नेगेटिव आएगा। और जब कंक्लूजन नेगेटिव आएगा दैट मीन्स मेरा यहाँ पर कंक्लूजन ऑल या सम नहीं हो सकते हैं, दैट इज यू पॉजिटिव और पी पॉजिटिव नहीं हो सकते हैं, क्योंकि ये दोनों आपके कैसे होते हैं, पॉजिटिव स्टेटमेंट्स होती हैं। दोनों क्वांटिफायर कैसे हैं, पॉजिटिव हैं, या स्टेटमेंट कैसी मिलेगी, पॉजिटिव। लेकिन हमें क्योंकि रूल क्या बोलता है कि आपको तो कंक्लूजन नेगेटिव मिलनी चाहिए, तो नेगेटिव के लिए ध्यान से देखिए, मैं यहाँ पर या तो नो वाली या सम नॉट वाली देखूंगा। मुझे यहाँ पर कॉम्बिनेशन क्या बना, सम नॉट का। यहाँ पर कंक्लूजन नो वाला क्यों नहीं आया, नो वाला इसलिए नहीं आया क्योंकि अगर मैं बोल देता नो बी आर सी तो मुझे दोनों पर टिक चाहिए था, लेकिन क्योंकि सी पर जो है यहाँ पर क्रॉस दिया हुआ है तो इसलिए ये कभी भी क्रॉस टिक में कन्वर्ट नहीं हो सकता अकॉर्डिंग टू रूल नंबर सेवन, इसलिए ये कभी भी हमारी कंक्लूजन नहीं होगी, क्योंकि रूल नंबर सेवन हमें ये चीज बोलता है कि आप कभी भी यहाँ पर क्रॉस को टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। टेक द स्क्रीनशॉट, फिर हम फर्दर और एग्जांपल्स देखेंगे कि किस तरीके से हमें कंक्लूजन फाइंड आउट करनी है और कैसे एक एक स्टेप को जो है हमें फॉलो करना है। तो आपने समझा कितना आसान है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस, रूल्स को थोड़ा सा दिमाग में रखना है, आप डायरेक्टली जो है कंक्लूजन निकाल सकते हैं बिना डायग्राम को ड्रॉ करे, बिना डायग्राम को ड्रॉ करे। चलिए, तो हमारा यहां पर मैंने एक नेक्स्ट एग्जांपल जो लिया हुआ है वो एग्जांपल क्या है, all dogs are cats and all cats are pigs. तो पहला काम हमारा ये देखना है क्या कॉमन यहाँ पर टर्म्स हैं, बिल्कुल है, कैट और कैट कॉमन टर्म दिख गया, कॉमन टर्म दिख गया, मिडिल टर्म दिख गया, इसका मतलब यहाँ पर थ्री डिस्टिंक्ट टर्म्स हैं। अब हमारा अगला काम क्या है, हम अगला काम करेंगे टिक और क्रॉस मार्क करने का। सो मैंने बोला कि ये हो गया मेरा टिक, ये हो गया मेरा क्रॉस, क्योंकि ऑल होता है टिक क्रॉस, और ये भी अगला ऑल है तो ये भी हो गया टिक और क्रॉस।
मिडिल टर्म मैंने क्या देखा कि जो कैट है वो आपका मिडिल टर्म है, और अगर कैट मिडिल टर्म है उसमें कम से कम एक बार जो है आपका टिक लगा होना चाहिए, मतलब एक बार डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए, जो कि मुझे दिख रहा है बिल्कुल है। इसका मतलब मैं कंक्लूजन की तरफ जा सकता हूं। जब मैं कंक्लूजन निकालूंगा तो मुझे यहां पर ये जो पिग है और ये जो डॉग है इसको मुझे यूज करना है। दैट मीन्स मुझे डॉग को और पिग को यूज करना है। डॉग के ऊपर टिक लगा हुआ है, पिग के ऊपर क्रॉस लगा हुआ है, मैंने लिख दिया, इसको आगे पीछे कर देता हूं। पिग को मैंने इस तरफ लिख दिया, डॉग को मैंने इस तरफ लिख दिया। डॉग के ऊपर अभी भी टिक है, पिग के ऊपर क्रॉस है। मैं क्रॉस को कभी भी टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं, लेकिन मैं टिक को क्रॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं। तो ये जो डॉग के ऊपर टिक है मैं इसको कन्वर्ट कर देता हूं क्रॉस में। तो अगला कॉम्बिनेशन डॉग के ऊपर क्रॉस, पिग तो जैसा है वैसा ही रहेगा, और साथ ही साथ इसको आगे पीछे भी कर देते हैं कि पिग के ऊपर क्रॉस इधर आ गया और डॉग जो है वो इधर चला गया। आपको पता है कि क्रॉस और क्रॉस क्या होता है, क्रॉस और क्रॉस आपका होता है some, some pigs are dogs. Again cross और क्रॉस है तो मैं क्या बोल दूंगा, this is some dogs are pigs. Cross tick है मतलब ये सम नॉट हो गया, मतलब some pigs are not dogs. और टिक क्रॉस है मतलब ये क्या होता है, ये होता है आपका ऑल डॉग्स आर पिग्स। ध्यान से देखिए ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं, एक है आपकी यूनिवर्सल पॉजिटिव और दूसरी भी है आपकी यूनिवर्सल पॉजिटिव। इन दोनों में ना ही कोई एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट है, ना ही कोई नेगेटिव स्टेटमेंट है। इसका मतलब यहां पर जो कंक्लूजन आएगा वो आपका कैसा आएगा, वो पॉजिटिव कंक्लूजन आएगा। आपको नेगेटिव कंक्लूजन नहीं मिल सकता है। नेगेटिव कंक्लूजन मिलने के लिए आपको कम से कम एक जो है आपकी स्टेटमेंट दोनों में से क्या होनी चाहिए, नेगेटिव होनी चाहिए। यहां पर क्योंकि दोनों ही पॉजिटिव हैं तो कंक्लूजन आपको पॉजिटिव मिलेगा, नेगेटिव नहीं मिलेगा। तो हम तुरंत यहां पर क्या कर देंगे, हम यहां पर नेगेटिव वाले को रिमूव कर देंगे। तो ये कंक्लूजन हमें कभी भी नहीं मिलेगा, ये कंक्लूजन हमें कभी भी नहीं मिलेगा। लेकिन ध्यान से देखिए मुझे यहां पर क्या-क्या कंक्लूजन मिलने वाले हैं। मुझे मिलेगा ऑल डॉग्स आर पिग्स, ये भी मिलेगा, सम डॉग्स आर पिग्स ये भी मिलेगा, and some pigs are dogs ये भी मिलेगा। क्योंकि मैंने यहाँ पर क्रॉस को टिक में कन्वर्ट किया है, मैंने यहाँ पर रूल जो है उसको तोड़ा नहीं है कि मैंने यहाँ पर क्रॉस को टिक में कन्वर्ट कर दिया हो, ऐसा मैंने नहीं किया है। और ये आपकी यूनिवर्सल पॉजिटिव स्टेटमेंट है, ये आपकी पर्टिकुलर पॉजिटिव स्टेटमेंट है और ये आपकी पर्टिकुलर पॉजिटिव स्टेटमेंट है। ये तीनों आपके कंक्लूजन है। आप चाहें तो यहाँ डायग्राम ड्रॉ करके देख लीजिए। ऑल डॉग्स आर कैट्स, ध्यान से देखिएगा, this is my dog, this is my cat, all dogs are cats, all cats are pigs, ये हो गया आपका ऑल कैट्स आर पिग्स। ये आपका बेसिक डायग्राम ड्रॉ हो गया। ध्यान से देखिए मैंने जो तीन कंक्लूजन फाइंड आउट किए हुए हैं, all dogs are pigs, all dogs are pigs बिल्कुल है, सम डॉग्स आर पिग्स, कुछ डॉग्स जो हैं वो पिग्स हैं, बिल्कुल है। Some pigs are dogs, some pigs are dogs, बिल्कुल है यहाँ पर। सो दैट मीन्स ये तीनों कंक्लूजन जो मैंने बिना डायग्राम ड्रॉ करे निकाली थी, ये तीनों कंक्लूजन यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं। सो ये एग्जाम्पल वन में हमने समझा कि किस तरीके से अगर दोनों ही यूनिवर्सल पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो हम कंक्लूजन कैसे निकालेंगे। आपको इस तरीके से सारे ट्राई करने पड़ेंगे और यहाँ से ये चेक करना पड़ेगा कि हमें पॉजिटिव कंक्लूजन चाहिए या नेगेटिव कंक्लूजन चाहिए, जो कि प्रीमाइसेस पर डिपेंडेंट होता है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम नेक्स्ट एग्जांपल पर चलेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है अलग-अलग जो मैं एग्जांपल्स ले रहा हूँ, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट. आप इनको बार-बार रिवाइज करेंगे तो आपका ये कंटेंट जो है, आपके जो रूल्स हैं, जो यहाँ पर मैं रूल्स फॉलो करा रहा हूँ, वो आपके सारे क्लियर रहेंगे आपके दिमाग में। तो चलते हैं हमारा नेक्स्ट वाला, यहाँ पर ध्यान से देखिए एग्जाम्पल है कि all cats are dogs. Again अगर आप देखेंगे कैट जो है यहाँ पर मिडिल टर्म है, this is my tick, this is my cross, this is my tick, this is my cross, और ये दोनों जो है मिडिल टर्म है, चले गए। आपके पास दो टर्म्स बचे हैं, डॉग्स और पिग्स, इनके बीच में रिलेशन होगा और इनके बीच में जब रिलेशन होगा तो आप ध्यान से देखिए दोनों के ऊपर क्रॉस है, तो अब मैं क्रॉस को टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं, और क्योंकि यहाँ टिक है ही नहीं तो उसको मैं क्रॉस में कन्वर्ट करूंगा ही नहीं। सो कंक्लूजन क्या आने वाला है, ध्यान से देखिए कि यहाँ पर जो है मेरे पास रहेगा डॉग्स और यहाँ पर क्या रहेगा, ये रहेगा मेरा पिग्स। दोनों के ऊपर क्रॉस है, मैंने लगा दिया, प्लेसेस चेंज कर दी मैंने, एक को आगे कर दिया, फिर इस पहले वाले को इसको जो है पीछे कर दिया। ध्यान से देखिए दोनों के ऊपर अगेन मेरे पास क्रॉस है, और क्रॉस क्रॉस का मतलब क्या होता है, क्रॉस क्रॉस का मतलब होता है सम डॉग्स आर पिग्स। यहां पर क्या मतलब होगा, यहां पर होगा सम पिग्स आर डॉग्स। और ध्यान से देखिए क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट आपकी यूनिवर्सल पॉजिटिव है, दोनों ही पॉजिटिव है, तो आपको जो कंक्लूजन मिलने वाला है वो कैसा मिलेगा, वो आपको पॉजिटिव कंक्लूजन ही मिलेगा। और पॉजिटिव कंक्लूजन जो मिलेगा आप देख सकते हैं ये दोनों ही पॉजिटिव हैं, और जब दोनों पॉजिटिव हैं दैट मीन्स ये दोनों मेरे क्या हो गए, ये दोनों मेरे कंक्लूजन हो गए कि some dogs are pigs and some pigs are dogs मेरा यहाँ पर ट्रू होगा। बेसिक डायग्राम क्या बनने वाला था, ध्यान से देखिए, ऑल कैट्स आर डॉग्स, ये हो गया मेरा कैट्स, ये हो गया मेरा dogs. All cats are pigs, all cats are pigs में क्या होगा, ध्यान से देखिए इस तरीके से यहाँ पर डायग्राम बनेगा, this is all cats are pigs. Conclusion देखिए, some dogs are pigs, yes some dogs are pigs, बिल्कुल है, ये पिग ने देखिए कुछ डॉग को यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रखा है। सम पिग्स आर डॉग्स, तो बिल्कुल देखिए यहाँ पर ये दिस सम पिग्स आर क्या हो जाएगा, डॉग्स हो गया। सो फॉलो कर रहा है, कंक्लूजन फॉलो कर रही है, तो हमने जो दो कंक्लूजन निकाली है वो बिल्कुल करेक्ट कंक्लूजन्स हैं और वो दोनों यहाँ बेसिक डायग्राम में फॉलो भी कर रही हैं। ये रूल के हिसाब से हमें डायग्राम ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि मैं आपको समझाना चाह रहा हूं इसलिए मैंने यहां पर जो है डायग्राम को ड्रॉ किया हुआ है।
हम सिंपली रूल्स को देख के जो है कंक्लूजन निकाल पा रहे हैं। और आपको लग रहा होगा कि सर ये रूल तो बहुत ही आसान है, ये जो मेथड है ये बहुत ही आसान है, हम वेन डायग्राम जो है वो थोड़ा सा टफ लगता है क्योंकि हमें बार बार डायग्राम्स ड्रॉ करने होते हैं, लेकिन वो एक आपके पास सीढ़ी है। सबसे पहले आपको डायग्राम ड्रॉ करना आना चाहिए, उसके बाद आप रूल्स पे जाइए। मतलब पहले कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, लॉजिक्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उसके बाद ही शॉर्ट ट्रिक की तरफ जाना चाहिए। डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक अगर आप पढ़ेंगे तो आप लोगों को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि जब तीन या चार स्टेटमेंट्स आ जाएंगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए आपको दोनों मेथड जो है वो आने चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट वाले एग्जाम्पल पर, और नेक्स्ट हमारा जो एग्जाम्पल है वो है all dogs are cats and all pigs are cats. ये मेरा ध्यान से देखिए टिक क्रॉस हो गया, ये भी मेरा टिक और क्रॉस हो गया। मिडिल टर्म जो है ध्यान से देखिए, मिडिल टर्म दोनों में यहाँ पर क्या है, दोनों में क्रॉस है, और दोनों में क्रॉस है तो मैं क्या बोल दूंगा, मैं तुरंत बोल दूंगा नो कंक्लूजन। हम यहाँ पर कंक्लूजन नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एटलीस्ट एक टर्म डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए, मिडिल वाला जो टर्म है जो कि यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, तो मैं क्या मार्क कर दूंगा कि नो कंक्लूजन, सीधा सीधा आंसर यहाँ पर मेरा मार्क हो जाएगा। नेक्स्ट ध्यान से देखिए है all cats are dogs and some cats are pigs. यहां पर आपकी एक स्टेटमेंट कैसी आ गई है, पर्टिकुलर स्टेटमेंट आ गई, और आपको पता है कि पर्टिकुलर स्टेटमेंट जो है अगर गिवन होती है तो हमारा कंक्लूजन भी पर्टिकुलर आता है, ये हमने रूल में समझा था। सबसे पहले टिक क्रॉस मार्क करेंगे, भैया कंक्लूजन आई भी आएगी भी या नहीं आएगी, तो ये हो गया मेरा टिक, ये हो गया क्रॉस, और सम कैट्स आर पिग्स मतलब क्रॉस एंड क्रॉस। आप देख सकते हैं जो आपका मिडिल टर्म है उसमें वो एक बार डिस्ट्रीब्यूटेड है, दैट मीन्स हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं। रिमेनिंग आपके पास डॉग्स और पिग्स बचता है, दोनों पर क्रॉस है, तो जब आप उनको अरेंज करेंगे तो डॉग्स और पिग्स डी आगे पी पीछे, एक बार पी आगे एक बार डी पीछे, दोनों पर क्रॉस है तो दोनों पर मैंने क्रॉस लगा दिया। और आपको पता है कि क्रॉस और क्रॉस का मतलब क्या होता है, क्रॉस और क्रॉस का मतलब होता है सम, तो सम डी आर पिग्स या सम डॉग्स आर पिग्स, और यहां पर क्या हो जाएगा सम पिग्स आर डॉग्स. ध्यान से देखिएगा, पहला वाला आपका यूनिवर्सल पॉजिटिव है, दूसरा वाला पी पॉजिटिव है, दोनों को अगर मैं कंबाइन करता हूं तो कंक्लूजन कैसी मिलेगी, दोनों में से अगर एक भी स्टेटमेंट आपकी पर्टिकुलर होती है तो आपको कंक्लूजन पर्टिकुलर मिलता है, और क्योंकि नेगेटिव दोनों नहीं है, दोनों में से मतलब एक भी नेगेटिव नहीं है, तो आपको कंक्लूजन कैसा मिलेगा, पर्टिकुलर पॉजिटिव। और आप देख सकते हैं दोनों ही क्या है, दोनों ही पर्टिकुलर पॉजिटिव ही कंक्लूजन्स है। तो अगर आपके पास इस तरीके से स्टेटमेंट आएंगी, आपको जो कंक्लूजन मिलने वाली है वो कंक्लूजन आपको पर्टिकुलर पॉजिटिव मिलेगी, क्योंकि इन प्रेमाइसेस में एक जो आपकी स्टेटमेंट थी वो कैसी थी, वो आपकी पर्टिकुलर थी।
नेक्स्ट वाला ध्यान से देखिए एग्जांपल क्या दिया हुआ है, all dogs are cats, no cats are pigs, tick cross mark करेंगे, ये हो गया टिक क्रॉस, और नो जो होता है, नो होता था आपका टिक और टिक। अगर आप यहाँ पर देखते हैं मिडिल टर्म, तो मिडिल टर्म आपका कैट है, अगेन एक बार डिस्ट्रीब्यूटेड है क्योंकि नो वाले स्टेटमेंट या प्रमाइसिस में यहाँ पर टिक लगा हुआ है। बचे कौन से दो टर्म्स आपके पास, डॉग्स और पिग्स बचा हुआ है। मैंने यहाँ पर लिख दिया, ये हो गया डॉग्स, ये हो गया पिग, क्योंकि दोनों पर टिक है तो मैंने दोनों पर टिक लगा दिया, आगे पीछे कर दिया, पी इधर आ गया, डी पीछे चला गया। अब क्योंकि मैं डी, ये जो टिक लगा हुआ है, टिक को मैं क्रॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं, तो पहले मैं डी वाले को क्रॉस में कन्वर्ट करता हूं। तो अगर मैं डी वाले को क्रॉस में कन्वर्ट कर देता हूं तो ये डी हो गया क्रॉस, पी को अभी वैसे ही रहने देता हूं, आगे पीछे कर देता हूं तो दोनों पॉसिबिलिटी आ जाएंगी मेरे पास, दोनों पॉसिबिलिटी आ जाएंगी। यहाँ पर जो है ऑल डॉग्स और कैट्स जो हैं, तो ये जो नो कैट्स आर पिग्स और है, ये दोनों स्टेटमेंट से अगर आप देखें, हमने मिडिल टर्म जब हटाया तो डॉग और पिग जो है उसके कॉम्बिनेशंस बनेंगे और वहीं से हमें क्या मिलेगा, कंक्लूजन देखने को मिलेगा। सो मैंने यहाँ पर क्या किया था, डी पे क्रॉस लगा दिया है, तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, डी क्रॉस हो गया। अब क्योंकि हमने ये कॉम्बिनेशन देख लिया, अब मैं क्या करूंगा कि मैं डी पर टिक लगे रहने दूंगा और पी पर क्रॉस कर दूंगा। सो मैंने डी पर टिक लगे रहने दिया और पी पर मैंने क्रॉस कर दिया, इसको आगे पीछे कर देंगे। सो कॉम्बिनेशन अगला क्या हो जाएगा, पी पर क्रॉस इधर और डी पर टिक इधर। मतलब मैंने ध्यान से देखिए इसको आगे पीछे कर दिया, यहाँ पर ये दोनों जो है इसको मैंने देखिए आगे पीछे कर दिया, यहाँ पर इसको आगे पीछे कर दिया और इनको आगे पीछे कर दिया। यहाँ पर मैंने क्या किया था, यहाँ पर मैंने सिर्फ डी पे क्रॉस रखा है, पी पर वैसे ही रहने दिया टिक, यहाँ पर मैंने पी पर क्रॉस किया और डी को वैसे ही रहने दिया। और नेक्स्ट ध्यान से देखिए, नेक्स्ट मुझे दोनों पर मैं क्रॉस कर दूंगा। सो डी पर क्रॉस, पी पर क्रॉस, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, पी आगे चला गया और डी पीछे चला गया। अब ध्यान से देखिए, ये सारे कॉम्बिनेशंस मैंने बना लिए हैं क्योंकि दोनों पर टिक था और मैं टिक को जो है क्रॉस में कन्वर्ट कर सकता हूं। अब मैं यहां पर ये देखता हूं कि मुझे यहां पर क्या देखने को मिलता है कि ये आपका यूनिवर्सल पॉजिटिव है, ये आपका यूनिवर्सल नेगेटिव है। तो जब आप कंक्लूजन की बात करेंगे, अगर एक प्रीमाइसेस में नेगेटिव अगर स्टेटमेंट गिवन है, दैट मीन्स आपको जो कंक्लूजन मिलने वाला है वो नेगेटिव मिलेगा। नेगेटिव कंक्लूजन मुझे पता है कि यू नेगेटिव और पी नेगेटिव, ये दो ही मेरे नेगेटिव कंक्लूजन होते हैं। नेगेटिव कंक्लूजन में यू नेगेटिव जो है उसमें टिक और टिक मुझे चाहिए रहता है और मुझे पी नेगेटिव में मुझे क्रॉस और टिक चाहिए होता है। सो दैट मीन्स मैं यहाँ पर एलिमिनेट करूंगा कि कौन से मेरे ऑप्शंस नहीं हो सकते हैं, क्योंकि ये जो दोनों हैं ध्यान से देखिए, ये दोनों कौन से वाले हैं, ये सम वाले हैं। ये दोनों कैसे वाले हैं, सम वाले हैं। सम वाले मतलब दोनों पी पॉजिटिव हैं। टिक क्रॉस क्योंकि ऑल वाला होता है तो ये मेरा आंसर नहीं होगा क्योंकि वो पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन क्रॉस टिक मेरा बिल्कुल आंसर होगा, that is some pigs are not dogs हो जाएगा यहां पर, तो ये मेरा एक कंक्लूजन होगा। इसके ऊपर चलते हैं, अगेन टिक क्रॉस आपको दिख रहा है तो ये भी मेरा कंक्लूजन नहीं होगा क्योंकि ये भी मेरा ऑल बनेगा और ये भी मेरा ऑल बनेगा, दोनों पॉजिटिव बनेंगे तो दैट इज नॉट पॉसिबल क्योंकि कंक्लूजन मुझे नेगेटिव मिलने वाला है। क्रॉस टिक मुझे बिल्कुल चलेगा, that is some D are not P.
टिक और टिक बिल्कुल चलेगा क्योंकि आप देख सकते हैं यूनिवर्सल नेगेटिव आपको टिक और टिक देता है, मतलब no P R, no D R P and no P R D. So मुझे यहां पर देखिए क्या मिला, मुझे यहां पर एक ये कंक्लूजन मिला, दूसरा ये मिला, तीसरा मुझे यहां पर ये मिला और चौथा मुझे कंक्लूजन ये मिला। अब आप ध्यान से देखिए कि आपको पता है कि no dogs are pigs is equivalent to no pigs are dogs, क्योंकि हम आगे पीछे कर सकते हैं। ये मैंने आप लोगों को वेन डायग्राम मेथड में बताया था। सो, अगर no D R P is true तो नो पी आर डी भी ट्रू होगा, और अगर no D R P true है तो आपका some D R not P and some P R not D भी ट्रू होता है। तो हम लोगों ने यहां पर जो है ध्यान से देखिए चारों कंक्लूजन जो मैंने यहां पर निकाली है, पहला कंक्लूजन ये, दूसरा कंक्लूजन ये, तीसरा मेरा ये और चौथा मेरा ये। ये मैंने वहां पर जो वेन डायग्राम मेथड था लॉजिकल डिडक्शन का, वहां पर रूल्स में मैंने ये समझाया था कि कैसे नो ए आर बी जो है no B R A, some A R not B and some B R not के इक्विवेलेंट होता है। सो, यहां पर जो मेरे पास दो प्रमाइसिस थी उनमें से एक जो थी नेगेटिव प्रमाइसिस था, इसलिए कंक्लूजन में मेरा नेगेटिव ही आना है, इसलिए मैंने जो है पॉजिटिव वाले जो थे उनको एलिमिनेट कर दिया कि पॉजिटिव कंक्लूजन यहां पर मुझे कभी भी नहीं मिल सकता है। सो टेक द स्क्रीनशॉट, फिर हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट एग्जांपल पर। हम जितने एग्जांपल करेंगे आपको जो है ये रूल्स लगाना और कैसे हम कंक्लूजन फाइंड आउट करेंगे आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। सो, हमारे पास यहां पर जो है नेक्स्ट वाला जो है ध्यान से देखिए, नेक्स्ट है आपका all dogs are all dogs are cats and some cats are not pigs. So again जो है मैं यहां पर टिक क्रॉस मार्क करूंगा। टिक क्रॉस में यहां पर ये हो गया मेरा टिक, ये हो गया मेरा क्रॉस और ये हो गया मेरा क्रॉस, ये हो गया मेरा टिक, क्योंकि सम नॉट होता है क्रॉस टिक और ऑल होता है आपका टिक क्रॉस। अगर आप ध्यान से देखिए मिडिल टर्म जो है, मिडिल टर्म में दोनों में क्रॉस दिया हुआ है, जब दोनों में क्रॉस दिया हुआ है मतलब एक भी टर्म डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है मिडिल टर्म, तो मैं सीधा बोल दूंगा नो कंक्लूजन, सीधा बोल दूंगा क्या, नो कंक्लूजन। यहां पे सीधी बात खत्म हो जाती है, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट वाले एग्जाम्पल पर, और हमारा जो नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल है वो है हमारा यहाँ पर, अच्छा ये लास्ट ही एग्जाम्पल था, कोई बात नहीं, मुझे लगा ऑल डॉग्स आर कैट्स ये हो गया था हमारा, ठीक है। तो चलिए मुझे यहाँ पर मेरे सारे एग्जाम्पल्स जो हैं वो खत्म हो चुके हैं और मैंने आप लोगों को यहाँ पर बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है। बट इन सबको मैं समराइज करने के लिए एक बार आपको पूरे के पूरे रूल्स जो हैं फटाफट दो मिनट के अंदर रिवाइज करा देता हूं, ताकि आपको सारे रूल्स दिमाग में बिल्कुल अच्छे से बैठ जाएं। तो सबसे पहला काम यूनिवर्सल पॉजिटिव मतलब ऑल जो है वो टिक क्रॉस होता है, आपका जो यहां पर नो होता है वो टिक और टिक होता है, आपका जो सम सम होता है वो क्रॉस क्रॉस होता है, जो सम नॉट होता है वो क्रॉस टिक होता है। तो इसको याद रखना है। और फिर हमारा रूल चालू होता है कि भाई यहां पर थ्री डिस्टिंक्ट टर्म्स होने चाहिए, मतलब यहां पर कॉमन टर्म होना चाहिए दोनों प्रीमाइसेस में। अगर नहीं होगा कॉमन टर्म तो हम कंक्लूजन फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे, rule number one. Rule number two क्या था कि अगर दोनों प्रीमाइसेस जो है आपके पर्टिकुलर हैं तो नो कंक्लूजन होगा, अगर दोनों सम या दोनों सम नॉट या सम या सम नॉट का कॉम्बिनेशन होगा तो आपको कभी भी कंक्लूजन नहीं मिलेगा।
अगर दोनों आपके नेगेटिव हैं प्रीमाइसेस, अगर दोनों स्टेटमेंट नेगेटिव हैं तो आपको अगेन कंक्लूजन नहीं मिलेगा। फिर हमने क्या देखा था कि जो मिडिल टर्म है अगर उसमें दोनों में टिक नहीं है, मतलब कम से कम एक में टिक होना चाहिए या दोनों में टिक होना चाहिए। अगर टिक है मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड टर्म है तो ही आप कंक्लूजन निकाल सकते हो, नहीं तो कंक्लूजन आप नहीं निकाल पाएंगे। फिर हमने क्या देखा था कि अगर दो स्टेटमेंट या दो प्रीमाइसेस में से अगर एक स्टेटमेंट जो है वो पर्टिकुलर है तो कंक्लूजन आपका पर्टिकुलर ही मिलेगा। और नेक्स्ट क्या था कि अगर दो प्रीमाइसेस में से अगर एक स्टेटमेंट आपकी नेगेटिव है तो आपको कंक्लूजन नेगेटिव ही मिलेगा। और सेवेंथ वाले में हमने क्या देखा था कि हम क्रॉस को टिक में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन टिक में टिक को जो है हम क्रॉस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये जो हमारे सातों रूल थे उससे हमने ये एग्जाम्पल सॉल्व कर लिए थे और यहां से हमें जो है सारे रूल्स समझ में आ गए हैं, बिना डायग्राम के कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है वो समझ में आ गया है। लेकिन मैं आपको अगेन बोलता हूं कि हमें जो है बहुत सारे क्वेश्चंस करने की जरूरत है। तो जो नेक्स्ट मेरा वीडियो आएगा वो आएगा आपका logical deduction by syllogism method MCQ। तो मैं वहां पर आपको बहुत सारे क्वेश्चंस कराऊंगा। तो आप जितने क्वेश्चंस देखेंगे, मैं किस तरीके से जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहा हूं, आपका ये टॉपिक और स्ट्रांग हो जाएगा। तो उसको आप मिस नहीं करिएगा, इसको देखने के बाद ही आप उस वाले वीडियो को देखिएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि Magnet Brains ने जो है यहां पर आप लोगों की सुविधा के लिए जो है कोर्स वाइज चैप्टर वाइज जो है प्लेलिस्ट magnetbrains.com और Magnet Brains के एप्लीकेशन में जो है बहुत ही सीक्वेंस फॉर्म में जो है अरेंज करके वहां पर डाली हुई है। आप वहां पर आसानी से जो है प्लेलिस्ट को देख सकते हैं, एक वीडियो से दूसरे वीडियो, दूसरे वीडियो से तीसरे वीडियो, आपको सारे लाइन से आपको अरेंज्ड मिलेंगे। यहां पर अगर मैं बोलता हूं magnetbrains.com पर अगर आप जाते हैं तो इस तरीके से आपको विंडो देखने को मिलेगा। आपके पास एनटीएससी, ओलंपियाड, ये सारे आपको यहां पर जो है ध्यान से देखिए आपको पर्टिकुलरली हेडिंग्स देखने को मिल जाएंगी। हेडिंग्स पे जब आप क्लिक करेंगे आपको प्लेलिस्ट देखने को मिलेगी। आप वॉच वॉच नाउ पर क्लिक करिए, आपके सामने ये विंडो ओपन होगी। आप यहां से सारे जो वीडियोस हैं उन पर क्लिक कर सकते हैं। आप स्क्रॉल करके जो है ऊपर से नीचे तक पूरी लिस्टिंग देख सकते हैं। फिर जो है अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने विंडो ओपन होगा, प्ले कर सकते हैं। आप यहाँ से नेक्स्ट वीडियो पर जा सकते हैं, यहाँ से फुल स्क्रीन करके बहुत ही आसानी से आप यहाँ पर वीडियोस को देख सकते हैं और अपना जो कंप्लीट कोर्स है उसका प्लेलिस्ट आपको एक ही जगह पर देखने को मिल जाएगा। डेली वीडियो शेड्यूल की बात करूं तो every Monday, Tuesday and Wednesday जो है 10 एम पर इंग्लिश ओलंपियाड, 1 पीएम पर Maths Olympiad, 4 पीएम पर साइंस ओलंपियाड और 7 पीएम पर जीके ओलंपियाड के वीडियोस जो है वो अपलोड किए जाते हैं। तो जब अपलोड किए जाते हैं उसी समय आप वीडियोस को देखिए। तो हम लोग आप लोगों के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों के लिए कंप्लीट कोर्स जो है वो 100% फ्री है। तो मैं आप लोगों से क्या चाहता हूं, बस इतना चाहता हूं कि आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you very much.